तो गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है स्पेशली वो ड्राई लिप्स, ब्लैक लिप्स और जिन लोगों के लिप्स के ऊपर लेयर जम जाती है उन लोगों के लिए होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपने लिप्स को प्लम्पी लिप्स बना सकते हो, Soft बना सकते हो, pink लिप्स कर सकते हो। तो आज मैं एक लिप बाम पे review करने वाली हूँ। अगर आप इस वीडियो को एंड तक वॉच करोगे तो ये आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो गाइस सिंपली जिस प्रोडक्ट पर मैं review कर रही हूँ उसका नाम है carmex. carmex कंपनी का ये क्लासिक लिप बाम है। दो तरह की पैकेजिंग में आता है, एक राउंड कंटेनर में आता है और एक ट्यूब स्टाइल में आता है। छोटी सी ट्यूब होती है, उस तरह के ट्यूब स्टाइल में आता है, ठीक है। ओके, जब आप इसको यूज करते हो तो ये आपके लिप्स को Soft बनाता है। साथ साथ आपके लिप्स में अगर बहुत ज्यादा ब्लैक निशान है, बहुत खराब हो गए हैं, बहुत ज्यादा आपको ब्लैक नजर आते हैं, स्किन आपको फेयर लगती है पर लिप्स आपको ब्लैक नजर आते हैं, लिपस्टिक लगा लगा के लगा लगा के आपके लिप्स ड्राई हो जाते हैं, मौसम की वजह से ड्राई हो जाते हैं, मॉइस्चराइजेशन की कमी होती है लिप्स के ऊपर। हम फेस को तो मॉइस्चराइजेशन से मॉइस्चराइजेशन से कवर कर लेते हैं, मॉइस्चराइजिंग क्रीम से, बट हम लिप्स को कवर नहीं कर पाते हैं। तो लिप्स की भी नीड होती है जिसे हमें पूरा करना चाहिए। जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है वो लिप्स की ड्राइनेस को भी फेस करते हैं, फेस की ड्राइनेस को भी फेस करते हैं, हैंड्स की ड्राइनेस को भी फेस करते हैं। और ज़्यादातर ऐसे एरियाज में जहाँ पर थोड़ा सा ठंडा सा मौसम होता है वहाँ पर लिप्स बार बार जो है वो ड्राई होते हैं। एक तो हाइड्रेशन की कमी की वजह से भी होते हैं। अगर आप बॉडी के अंदर फुल पानी नहीं ले रहे हो जितने आपके जितना आपकी बॉडी को पानी की नीड है, अगर आप नहीं दे रहे हो उतना पानी तो भी आपके लिप्स जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। और बॉडी के अंदर अगर किसी भी चीज़ की कमियां होती हैं तो उसके कारण भी आपके लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं और मौसम के कारण भी आपके लिप्स ड्राई रहते हैं। तो अगर आप अपने लिप्स को मॉइस्चराइज करना चाहते हो, Soft बनाना चाहते हो और प्लम्प प्लम्पी लिप्स बनाना चाहते हो, जिन लोगों ने बोटॉक्स करवाया होता है, जिन लोगों ने लिप्स फिलर करवाए होते हैं, उनके आपने लिप्स देखे होंगे कितने प्लम्प, कितने Soft, कितने ज़्यादा pink नजर आते हैं। उनके अंदर जो है वो एंटीऑक्सीडेंट होता है और ऐसा बोल सकते हैं कि हाइलुरोनिक एसिड वो उसके अंदर पुट करते हैं, लाइक लिप्स के अंदर इंजेक्ट करते हैं, जिसके कारण वो आपको बड़े लिप्स और pink लिप्स नजर आते हैं, प्लम्पी नजर आते हैं जब वो लिप बाम लगाते हैं, ठीक है। बट उसके अंदर जो वो ऐड करते हैं वो हाइलुरोनिक एसिड होता है। हाइलुरोनिक एसिड बहुत अच्छा एक इंग्रेडिएंट होता है। अब हम यहाँ बात कर रहे हैं carmex के लिप बाम की। गाइस इसका जो लिप बाम आता है कंटेनर में वो 0.25 आउंस होता है, ठीक है, जो कंटेनर के अंदर आता है। लेकिन वहीं पे अगर आप ट्यूब स्टाइल में खरीदते हो तो यहाँ पर 0.35 आउंस आता है। Price की बात करूं तो दोनों में इतना डिफरेंस नहीं है। एक आपको अंडर थ्री डॉलर मिल जाता है और एक आपको ऑलमोस्ट थ्री डॉलर का ही है, लगभग सिक्स सेंट्स समथिंग का कुछ डिफरेंस है। चाहे आप कंटेनर में लो चाहे आप ट्यूब में लो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपका चॉइस है। बट बहुत सारे लोग ट्रेवल फ्रेंडली लेते हैं तो कंटेनर ट्रेवल फ्रेंडली होता है, छोटो छोटा सा होता है, ट्यूब थोड़ी बड़ी हो जाती है उसको, वैसे तो उसको भी एडजस्ट कर सकते हैं बट छोटा सा जो कंटेनर होता है वो ट्रेवल फ्रेंडली होता है, ठीक है। ओके, तो इस तरह की पैकेजिंग में होता है और लिप बाम आप देख सकते हो अंदर से कैसा होता है। बाकी तो लगाने का ना बहुत सिंपल तरीका है, आप अपने रात में जब सोने से पहले आप अपना स्किन केयर करते हो उसी टाइम पे आप इसको लगा सकते हो। लगाने के बाद आप जब ये एब्जॉर्व हो जाए तो आप जो है वो आराम से सो जाओ। आठ घंटे आपके लिप्स को रिलैक्सेशन मिलती है, तब ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। साथ साथ इसके अंदर फ्लेवर्स भी होते हैं, ठीक है। फ्लेवर्स जो है ना वो आपको एक तो फ्रेग्रेंस भी दे रहे होते हैं, आपको एक अच्छा भी फील करवा रहे होते हैं। बाकी बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स की तो गाइस इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी लाइक अच्छे हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है इसका लेनोलिन, जो कि लिप्स को एज आ लाइक समझ लो आप पेट्रोलियम जेली होती है ना, उसी तरह से पेट्रोलियम बेस्ड की तरह होता है, लिप को Soft करने का काम करता है, ठीक है। अगला इंग्रेडिएंट है बीस वैक्स। बीस वैक्स के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, स्किन को सूथिंग प्रोवाइड करता है, इरिटेशन को कम करता है, स्किन की जो बैरियर होते हैं लिप्स के उसको प्रोटेक्ट करता है, साथ साथ ग्लॉसी लिप्स बनाता है और स्मूदी टेक्सचर देता है आपको। बात करते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की जो कि है सिटल एस्टर्स। सिट, सिटल एस्टर्स ये आपके लिप्स को क्या करता है, एमुलेंट काम करता है, बट ये आपके लिप्स को स्मूथ बनाता है, Soft बनाता है और मॉइस्चराइज करता है, क्योंकि लिप्स को किस चीज की जरूरत है, मॉइस्चराइजेशन की जरूरत है, प्लम्पी होने की जरूरत है। अगला इंग्रेडिएंट है इनका पैराफिन। पैराफिन भी मॉइस्चराइजेशन का ही काम करता है। अगला इंग्रेडिएंट है इनका थियोब्रोमा काकोआ सीड बटर। ये क्या करता है, ये भी एज ए एमुलेंट तो काम करता है बट इस स्किन को नरिश करता है, साथ में मॉइस्चराइज करता है, मॉइस्चराइजेशन देता है। जितना ज्यादा आपको लिप्स पे मॉइस्चराइजेशन मिलेगी आपके लिप्स उतने ज्यादा Soft रहेंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कपूर। कपूर आपके स्किन को क्या करता है, लाइक आप ऐसा समझ सकते हो कि ये लिप बाम में एज अ मॉइस्चराइजेशन के लिए यूज किया जाता है, नर्म करने के लिए, ठीक है। ये एक सेफ इंग्रेडिएंट होता है जो कि स्किन को हाइड्रेट करता है, स्मूथ करता है। बात करते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की जो कि है मेंथॉल। मेंथॉल क्या काम करता है गाइस, आपके एक तो लिप्स के ऊपर आप ऐसा बोल सकते हो कि हल्की फुल्की ठंडक प्रोवाइड करता है, साथ साथ आपके लिप्स पे जो क्रैक्स हो जाते हैं उसको हील करता है, उसके लिए भी बहुत अच्छा होता है, जलन वगैरह होती है उसको कम करता है। अगला इंग्रेडिएंट है सैलिसिलिक एसिड। सैलिसिलिक एसिड स्किन को एक्सफोलिएट करता है और साथ साथ आपके स्किन को ड्राई होने से बचाता है, इची होने से बचाता है, लाइक खारिश होने से बचाता है। पेनॉल ये भी स्किन को Soft करने का और एमुलेंट की तरह काम करता है, Soft करने का, हील करने का। लास्ट इंग्रेडिएंट है गाइस इनका वेनिलियन, ठीक है। ये भी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, लिप्स को Soft करता है। सारे ही इंग्रेडिएंट मिलके मॉइस्चराइजेशन दे रहे हैं, तो आप सोचो कि कितनी ज्यादा गुडनेस होगी इसके अंदर कि लिप्स को मॉइस्चराइज कर रहा है, Soft कर रहा है और प्लम्पी बनाएगा, ठीक है। रात में ओवरनाइट लगाना है, ओवरनाइट लगाने के बाद आपने सो जाना है एंड सुबह में जैसे आप फेस वॉश करते हो नॉर्मली सुबह का जो स्किन केयर करते हो वो कर सकते हो और बाहर भी जाके इसको लगा सकते हो आप। आप इसको डे टाइम पे भी लगा सकते हो, सो के उठने के बाद भी लगा सकते हो। आपके जो लिप्स हैं वो Soft रहेंगे, रात भर मॉइस्चराइज रहेंगे। रात में लगाओगे, दिन में लगाओगे तो दिन भर मॉइस्चराइज रहेंगे।
रहेंगे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।